हेलो फ्रेंड्स, कैसे आप सब लोग? आशा करते हैं आप सब लोग काफ़ी अच्छे होंगे। तो आज हम लोग pronoun का एक बेहद इंपॉर्टेंट टाइप डिस्कस करने जा रहे हैं, जो है relative pronoun. जी हाँ दोस्तों, आपने बिल्कुल सही सुना। यदि SSC cgl की बात करें, SSC CHSL की बात करें, एसएससी स्टेनोग्राफर की बात करें, सीपीओ की बात करें, या भारत में अपने देश में और जितने भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम होते हैं जिसमें इंग्लिश पूछे जाते हैं, उन सभी एग्जाम्स की भी यदि हम चर्चा करें तो pronoun का वो सेक्शन जिससे सबसे ज़्यादा क्वेश्चन किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछे गए हैं वो है अपना relative pronoun. ठीक है, तो आज के इस वीडियो सेशन में हम लोग डिटेल में पढ़ेंगे, सीखेंगे और relative pronoun पे बेस्ड कुछ प्रीवियस ईयर में पूछे गए क्वेश्चन को हम लोग डिस्कस भी करेंगे। ठीक है, तो आज के इस वीडियो को अंत तक देखना न भूलें, क्योंकि आज का हमारा ये वीडियो बेहद इंपॉर्टेंट रहने वाला है। ठीक है, तो आइए अब हम लोग चर्चा करते हैं कि हम लोगों ने लास्ट क्लास में अर्थात pronoun के फोर्थ लेक्चर में क्या-क्या पढ़ा था। pronoun के फोर्थ लेक्चर में हमने आपको पढ़ाया था demonstrative pronoun, distributive pronoun, फिर हमने आपको पढ़ाया था reflexive, emphatic pronoun and reciprocal pronoun. ठीक है, और फिर ऑफ which का यूज़ हम लोग जो करते हैं, विच का यूज़ जो हम लोग करते हैं, इनके बारे में थोड़ी बहुत चर्चा हमने इन अ ब्रीफ की थी। ठीक है, तो आइए फटाफट लास्ट क्लास में हम लोगों ने जो पढ़ा था उसका एक ग्लिम्स हम लोग देखते हैं और उसके बाद फिर हम लोग आज के क्लास को आगे की ओर बढ़ाते हैं। तो ये देखिए, यहाँ से हम लोगों ने पढ़ना पिछले क्लास में शुरू किया था और इसकी चर्चा हम लोगों ने आपके साथ करी थी। इनके कॉन्सेप्ट पर बेस्ड ये सब कुछ क्वेश्चन हम लोगों ने पिछले क्लास में सॉल्व किया था, अर्थात नाउन के फोर्थ लेक्चर में इसको हम लोगों ने सॉल्व किया था और कुछ क्वेश्चन हमने जानबूझकर इंटेंशनली छोड़ दिया था और उसके बारे में हमने आपको बताया था कि उसका आंसर आप यूट्यूब के कमेंट बॉक्स में करेंगे। उसके बाद ये डिस्ट्रीब्यूटिव, इसके बारे में हमने आपको पढ़ाया था। इनके ये कुछ क्वेश्चन हम लोगों ने सॉल्व किए थे और कुछ क्वेश्चन हम लोगों ने जानबूझकर छोड़ दिए थे ताकि उसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में कर सकें। तो आपको कमेंट बॉक्स में इसका आंसर ज़रूर करना चाहिए। फिर यहाँ से हम लोगों ने इनडिफिनिट pronoun को पढ़ा था। इनडिफिनिट pronoun के बारे में भी हम लोगों ने चर्चा किया था। फिर ये इनडिफिनिट pronoun पर बेस्ड कुछ क्वेश्चन हम लोगों ने सॉल्व किया था और इसके बाद फिर इनके आगे हम लोगों ने यहाँ पे ऑफ which, देखिए विच का यूज़ करते हैं सिलेक्शन के केस में हम लोग लिविंग नॉन लिविंग दोनों के लिए, इसकी भी चर्चा हमने आपके साथ करी थी। और फिर इनके ऊपर बेस्ड ये कुछ क्वेश्चन भी हम लोगों ने सॉल्व किया था। ये था अपना रिफ्लेक्सिव एंड एम्फेटिक, इनको हम लोगों ने पिछले क्लास में कवर किया था। ठीक है, और फिर इसके कुछ क्वेश्चन को भी हमने इंटेंशनली छोड़ दिया था ताकि आप उसका आंसर कमेंट बॉक्स में कर सकें। ठीक है, और इनके सारे कॉन्सेप्ट को हम लोगों ने सीखा, समझा और इनके कुछ क्वेश्चन को भी हम लोगों ने प्रैक्टिस किया। इसके बारे में भी हमने आपको बताया था आइदर और नाइदर का यूज़ कब हम लोग सेंटेंस के लास्ट में करते हैं, any one, either of, neither of, इनकी भी चर्चा हमने आपके साथ करी थी। इनका यूज़ हम लोग कब करते हैं, कब नहीं करते हैं, all of, both of, each of, और फिर ये वन या सम वन, इनकी भी चर्चा हम लोगों ने करी थी। अब आज हम लोग पढ़ना शुरू करेंगे यहाँ से। देखिए ये भी क्या है, हमारे relative pronoun का सेक्शन है, ठीक है। तो आज के क्लास को आगे बढ़ाने के पहले दोस्तों, मैं Ajit Kumar, faculty of English language, आपके यूट्यूब चैनल Competition Community पे आप सभी बच्चों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। तो चलिए हम लोग पढ़ना शुरू करते हैं relative pronoun. आप याद कीजिए पिछले क्लास में जब हमने आपको इंटेरोगेटिव pronoun पढ़ाना शुरू किया था, तभी हमने आपको बताया था कि इंटेरोगेटिव क्या होता है। आइए आज एक बार फिर से इसको रिवाइज करते हुए हम आपको आगे की ओर लेकर चलते हैं। देखिए हम सब लोगों ने बचपन से पढ़ना शुरू किया और जब भी कभी हम लोगों ने बचपन से पढ़ना शुरू किया था तो हम लोगों को सबसे पहले जो सेंटेंस पढ़ाया गया था या जो हम लोगों ने सीखा था वो क्या था भाई, तो वो यही था, what is your name, what is your name, ठीक है। यही हम सबों ने सबसे पहले पढ़ा था। अब देखिए इसमें ये जो व्हाट है इसको हिंदी में हम लोग ट्रांसलेट करते हैं तो इसका फर्स्ट लेटर किससे शुरू होता है, तो इसका फर्स्ट लेटर शुरू किससे होता है, क से, ठीक है। इसको क हलंत कहिए या आधा क कहिए, आप जिस तरीके से इसको समझिए। तो हमने आपको इंटरोगेटिव pronoun पढ़ाते समय भी बताया था कि हमें इससे कोई मतलब नहीं है, हमें इससे कोई मोहब्बत नहीं है कि इसको हिंदी में ट्रांसलेट करने पे आधे क से हो रहा है या पूरे क से इसका फर्स्ट लेटर शुरू होता है। हमने सिंपली आपको ये बताया था कि दुनिया के जितने भी डब्ल्यू एच इंटरोगेटिव वर्ड हैं, जितने भी दुनिया के डब्ल्यू एच इंटरोगेटिव वर्ड हैं, इंटरोगेटिव वर्ड यानी कि व्हाट, व्हेन, वेयर, विच इत्यादि, ठीक है। तो ऐसा कोई भी दुनिया का डब्ल्यू एच इंटरोगेटिव वर्ड यदि आप इसको हिंदी में ट्रांसलेट करते हैं, हिंदी में ट्रांसलेट करने पे यदि इसका फर्स्ट लेटर शुरू होता है ज से, किससे शुरू होता है, ज से शुरू होता है, तो यही काम करता है रिलेटिव का। ये हमने आपको पिछले क्लास में ही बताया था। और दुनिया का कोई भी डब्ल्यू एच इंटरोगेटिव वर्ड यदि इसको हिंदी में ट्रांसलेट करने पे इसका फर्स्ट लेटर हिंदी में शुरू होता है क से, तो यही काम करता है इंटरोगेटिव का। किसका, इंटरोगेटिव का काम करता है, ठीक है। ये हमने आपको पिछले क्लास में ही बताया था, ठीक है। तो चूंकि ये जो डब्ल्यू एच वाला था इंटरोगेटिव था, इसका कॉन्सेप्ट हम लोगों ने पिछले क्लास में पढ़ा था। पिछले क्लास में इसके रेफरेंस में हम, हमने आपको क्या बताया था, तो इसके रेफरेंस में पिछले क्लास में हमने आपको बताया था कि कोई भी दुनिया का डब्ल्यू एच इंटरोगेटिव वर्ड हो, इंटरोगेटिव कब होगा, जब इसको हिंदी में ट्रांसलेट करने पे इसका फर्स्ट लेटर क से शुरू होगा। तो हमने आपको बताया था कि किसी भी डब्ल्यू एच इंटरोगेटिव वर्ड के तुरंत पहले, तुरंत पहले दैट का यूज नहीं किया जाता है। और यदि यहाँ पे दैट लिखा हुआ हो तो हम लोग क्या करेंगे, सिंपली इसको रिमूव कर देते हैं, ठीक है। ये बात हमने आपको पिछले क्लास में बताई थी, क्लियर है। अब चलते हैं यहाँ से आगे हम लोग रिलेटिव की तरफ।
तो इसको हम लोग फिर से सीखे। देखिए, दुनिया का कोई भी डब्ल्यू एच इंटरोगेटिव वर्ड हो, दुनिया का कोई भी डब्ल्यू एच इंटरोगेटिव वर्ड हो, यदि इसको हिंदी में ट्रांसलेट करने पे इसका फर्स्ट लेटर किससे शुरू हो? ज से शुरू हो, ज फॉर जोकर, ज फॉर जग, ठीक है। तो ज से शुरू हो तो इसी को हम लोग क्या कहेंगे? इसी को हम लोग कहेंगे relative pronoun. क्या कहेंगे? relative pronoun कहेंगे, ठीक है। बात समझ में आ रही है। relative pronoun को और डिटेल में हम लोग पढ़ेंगे थोड़ी देर के बाद, ठीक है। और डिटेल में पढ़ेंगे, फुल लेंथ में पढ़ेंगे और उसके हर एक एस्पेक्ट की चर्चा करेंगे, हर एक पहलू की चर्चा आज के क्लास में हम लोग करेंगे, ताकि आपका एक भी क्वेश्चन छूटने न पाए, ठीक है। चलिए यहाँ से आगे बढ़ते हैं हम। फिलहाल हम लोग इसको समझें हुज और ऑफ विच। देखिए ये भी क्या है, डब्ल्यू एच इंटरोगेटिव वर्ड है। अब ये जो हुज और ऑफ विच है, इनका यूज हम लोग करते हैं पॉसेसिव केस में। किसमें? पॉसेसिव केस में। किस केस में करते हैं? तो इसका यूज हम लोग करते हैं पॉसेसिव केस में। अर्थात इनका, इन दोनों का प्रयोग हम लोग करते हैं जिनका, जिनकी, जिसका, जिसकी के अर्थ में। अब यहाँ पे डिफरेंस क्या है इन दोनों के बीच में? तो डिफरेंस ये है कि इस हुज का यूज करते हैं हम लोग लिविंग के लिए। किसके लिए? लिविंग के लिए। और इस ऑफ विच का यूज हम लोग करते हैं नॉन लिविंग के लिए। किसके लिए? नॉन लिविंग के लिए। अब लिविंग और नॉन लिविंग क्या है ये आप अच्छी तरीके से बचपन से समझते आए हैं, ठीक है। अब इनकी चर्चा एक एक एग्जाम्पल के साथ कर लें। जैसे हम कहें कि वो दोस्त, मेरा वो दोस्त जिसका नाम मैं भूल चुका हूँ या जिसका नाम मैं भूल रहा हूँ, बगल वाले गली में रहता है। तो जिसका जिसकी की चर्चा हुई। अब ये जो जिसका जिसकी वर्ड है इसका प्रयोग किसके लिए हो रहा है? वो दोस्त। दोस्त क्या होगा? लिविंग होगा। तो दोस्त के रेफरेंस में हम लोग किसका यूज करेंगे? हुज का यूज करेंगे, ठीक है। बात समझ में आ रही है। अब दूसरा एग्जाम्पल, हम कहें कि वो मूर्ति जिसका टूटा हुआ पार्ट मेरे हाथ में है, वो मूर्ति जिसका टूटा हुआ पार्ट मेरे हाथ में है, वो पत्थर का बना था, या वो रबर का था, या वो प्लास्टिक का था, या वो मिट्टी का था, या वो सीमेंट का था, ठीक है। अब देखिए मिट्टी का था, सीमेंट का था, या जिसका भी था, जिसका टूटा हुआ भाग। फिर देखिए जिसका जिसकी की चर्चा हो रही है, तो जिसका जिसकी के लिए हम लोग किसका यूज करेंगे? अब जिसका जिसकी का यूज हम लोग किसके लिए कर रहे हैं? मूर्ति के लिए। अब मूर्ति कैसा होगा, लिविंग या नॉन लिविंग? Non living. तो नॉन लिविंग के लिए हम लोग किसका यूज करेंगे? हम लोग यूज करेंगे ऑफ विच का। बात समझ में आ रही है। लेकिन इसी तरीके का मीनिंग हिंदी में आपको देखने को मिलता है। वो पेन जिसकी कीमत पाँच रुपए थी, वो पेन जिसकी कीमत पाँच रुपए थी। अब फिर देखिए यहाँ पे जिसका जिसकी का प्रयोग हो रहा है, यहाँ पे फिर से जिसका जिसकी का प्रयोग तो जरूर हो रहा है, लेकिन कीमत के संदर्भ में हो रहा है, और कीमत के केस में यदि जिसका जिसकी का प्रयोग हो तो वहाँ पे हम लोग हुज और ऑफ विच का यूज नहीं करते। बात समझ में आ रही है? ये रेस्ट्रिक्शन है, लॉजिक समझिए, ठीक है। बात समझ में आई? तो आइए अब इनके आगे चलते हैं और हम लोग कुछ क्वेश्चन को सॉल्व करना शुरू करते हैं यहाँ से। अब आपके सामने स्क्रीन पर आपको कुछ क्वेश्चन दिखाई दे रहे हैं, आइए फटाफट इन सारे क्वेश्चन को हम लोग यहाँ पे समझते चलें। My friend lived at the top of an old house which attic, जिसका अटिक, अब जिसका अटिक, ठीक है, यहाँ देखिए जिसका जिसकी आ गया, तो जिसका जिसके के सेंस में यहाँ पे यूज किया गया। सेकंड वाले क्वेश्चन को देखें, senior citizen prefer the banks which branches are. Senior citizen ऐसे बैंकों को प्रेफर करते हैं जिसका ब्रांच, देखिए फिर से क्या आ गया, जिसका जिसकी आ गया, अब किसका ब्रांच, बैंक का, ब्रांच किसका, बैंक का। अब आप खुद बताइए बैंक लिविंग होता है या नॉन लिविंग होता है? नॉन लिविंग होता है। तो नॉन लिविंग होता है तो यहाँ पे विच की जगह हमें क्या यूज करना होगा, विच की जगह हम लोग यूज करेंगे ऑफ विच। सेकंड वाले क्वेश्चन में, ऊपर वाले क्वेश्चन में बात करें, अब देखिए किसका अटिक भाई, तो घर का, ठीक है, घर का, ओल्ड हाउस का। तो <coughs> तो ये हाउस क्या होता है, नॉन लिविंग। तो यहाँ भी हम लोग विच की जगह किसका यूज करेंगे, ऑफ विच का यूज करेंगे, ठीक है, विच की जगह ऑफ विच। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, यहाँ से चलते हैं कुछ और क्वेश्चन की तरफ। अब इन सारे क्वेश्चन का आंसर आप खुद करने का प्रयास कीजिएगा। ये नीचे वाले सेकंड वाले को हम सॉल्व करने का प्रयास करते हैं, ऊपर वाले का आंसर आप खुद से करेंगे कहाँ पे, कमेंट बॉक्स में। चलिए नीचे वाले को पढ़ना, नीचे वाले को हम लोग पढ़ना शुरू करते हैं। My friend lives in a nearby street whose name, मेरा दोस्त बगल वाले गली में रहता है। Whose name I have forgotten, जिसका नाम मैं भूल गया हूँ। किसका नाम भूल गए हैं आप? दोस्त का नाम भूल गए तो दोस्त का क्या होगा, लिविंग या नॉन लिविंग? लिविंग होगा। तो लिविंग के लिए क्या यूज करते हैं, हुज का यूज करते हैं। तो हुज का यूज क्या है, करेक्ट है। अब करेक्ट है तो इस क्वेश्चन का आंसर हमारा क्या बनेगा, नो एरर या नो इम्प्रूवमेंट। ठीक है, क्लियर है। चलिए आगे बढ़ते हैं यहाँ से हम लोग यहाँ पे आते हैं अगले क्वेश्चन में। देखें, billionaire Philip is the owner of the luxury yacht Lionheart which worth is an estimated. अब देखिए यहाँ पे जिसकी कीमत की बात की गई तो जिसकी कीमत लगभग एस्टिमेटेड अनुमान लगाया गया कितना है भाई, तो 150। अब यहाँ कीमत है, कीमत के लिए हम लोग क्या करते हैं, विच का यूज़ करते हैं। यहाँ पे हमें ऑफ विच या हुज की कोई ज़रूरत नहीं होती है, इसकी चर्चा अभी अभी थोड़ी देर पहले हमने आपके साथ करी है। ठीक है, इस क्वेश्चन में हमें कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, जिसकी कीमत अनुमानतः इतना मिलियन लगाया गया, ठीक है, तो लगाया गया है। तो यहाँ पे क्या करेंगे, विच के बाद हमें एक वर्ब की ज़रूरत है। वर्ब के रूप में क्या यूज़ करेंगे, इज। क्यों यूज़ करेंगे, क्योंकि यहाँ प्रेजेंट के रेफरेंस में बात की जा रही है। ठीक है, तो हम आंसर देखें, हमारा इस क्वेश्चन का आंसर नहीं है। यहाँ पे इस क्वेश्चन में हम लोगों को क्या करना है कि आपको एरर वाला सेक्शन बताना है, वो कौन सा सेक्शन है जिसमें एरर है। देखिए विच वर्थ वाले सेक्शन में जहाँ पे इस इज की ज़रूरत थी, तो ये हमारा आंसर बना ऑप्शन नंबर सी। चलते हैं यहाँ से आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की जगह हमें फिर से क्या दिख रहा है, पॉसेसिव एडजेक्टिव का कॉन्सेप्ट। अब आप याद कीजिए pronoun के टेबल में हमने आपको पॉसेसिव एडजेक्टिव बताया था, हमने आपको बताया था पॉसेसिव एडजेक्टिव के बाद क्या आता है, नाउन आता है। ये नाउन के ठीक पहले पॉसेसिव एडजेक्टिव आता है, ठीक है। फिर उसके बाद हमने आपको बताया था pronoun के सेकंड क्लास में ही क्या बताए थे भाई, तो हमने आपके साथ चर्चा करी थी कि पॉसेसिव एडजेक्टिव के बाद यदि यहाँ पे कोई वर्ब आता है तो वो फोर्थ फॉर्म में होता है, that is ये कौन से फॉर्म में होता है, तो ये आईएनजी फॉर्म में होता है। या यदि कहीं भी वर्ब के fourth form that is ING form के पहले यदि यहाँ पे कोई भी pronoun यूज किया जाए, क्या यूज किया जाए, pronoun यूज किया जाए या नाउन यूज किया जाए, तो हम लोग इन दोनों को ही चेंज कर देंगे किसमें, पॉसेसिव एडजेक्टिव में। किसमें, पॉसेसिव एडजेक्टिव में। ये बात हमने आपको नाउन के सेकंड लेक्चर में ही बताया था। तो किसमें चेंज करेंगे, पॉसेसिव एडजेक्टिव में चेंज करते हैं, ठीक है। ये बात हमने आपको पहले से बता रखी है और इस पे बेस्ड कुछ क्वेश्चन भी हम लोगों ने पहले से बनाया था। अब आइए कुछ और क्वेश्चन को हम लोग यहाँ पे देखने का प्रयास करते हैं। He does not like me coming. अब ये देखिए कमिंग, कमिंग क्या है, वर्ब का फोर्थ फॉर्म है। कमिंग क्या है, वर्ब का फोर्थ फॉर्म है। तो ये क्या है, ये मी क्या है, ऑब्जेक्टिव केस है। pronoun का टेबल हमने आपको पहले से बता रखा है। pronoun के फर्स्ट लेक्चर से ही मैं आपको लगातार रिमाइंड करवा रहा हूँ। क्या रिमाइंड करवा रहा हूँ भाई, कि pronoun का टेबल आप याद कर लीजिए। या ऐसे बच्चे जो pronoun का टेबल याद नहीं कर सकते, pronoun के टेबल को लिख के आप अपने पास कृपया रखिए, सो that कि आपको ढेर सारे सेक्शन में असुविधा ना हो। तो अब क्या करें, यहाँ पे हमें पॉसेसिव एडजेक्टिव चाहिए। मी, मी कौन से फैमिली का है, आई फैमिली। आई फैमिली में उसका पॉसेसिव एडजेक्टिव क्या होता है, तो होता है माई, ठीक है। आप pronoun के टेबल को लिख के सामने रखे होंगे या बाजू में रखे होंगे, तो आप उसे इसको टैली करवाते चलें। इन द सेम वे यहाँ पे आइए, there is no dash possibility. अब ये पॉसिबिलिटी क्या है, देखिए यहाँ टी वाई लगा हुआ है, टी वाई लगा हुआ है, अर्थात ये क्या है, तो ये नाउन। नाउन के पहले क्या आएगा, एडजेक्टिव। अब देखिए ये दे होगा नहीं, देम होगा नहीं, ये होगा नहीं, क्योंकि ये क्यों नहीं होगा, क्योंकि ये है पॉसेसिव pronoun और ये देयर क्या है, तो ये पॉसेसिव एडजेक्टिव। तो नाउन के पहले क्या आता है, एडजेक्टिव। आंसर क्या हो गया, option number B, option number B. Next आगे बढ़ते हैं, यहाँ से हम लोग चलते हैं अगले क्वेश्चन में। अगले क्वेश्चन का आंसर आप करने का प्रयास कीजिए। आइए यहाँ भी हम लोग देखते हैं साथ साथ क्या क्या करना है। अब देखिए इस क्वेश्चन में भी हमें क्या दिख रहा है, ये वी फोर, ये वी फोर। लास्ट वाले क्वेश्चन में देखें ये वर्ब का फोर्थ फॉर्म। तो चलिए लास्ट वाले क्वेश्चन का आंसर हम कर देते हैं, बाकी का आंसर आप करेंगे कहाँ पे, कमेंट बॉक्स में। ये क्या है, वर्ब का फोर्थ फॉर्म, तो मी की जगह माई। रिमेनिंग क्वेश्चन का आंसर आप कहाँ करेंगे, यूट्यूब के कमेंट बॉक्स में। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं यहाँ से हम लोग।
अब ये भी सारे क्वेश्चन काफ़ी आसान है, तो अब हम लोग इसको रिपीट नहीं करेंगे, हम लोग यहाँ से आगे निकलते हैं। अब ये देखिए ये क्या है, ईच अदर वन अनदर। तो इसकी चर्चा हमने आपको पिछले क्लास में भी करी थी, हमने आपको इसके बारे में बताया था कि जो ईच अदर होता है इसका यूज़ हम लोग किसके लिए करते हैं, तो दो के बीच म्यूचुअल रिलेशन को एक्सप्रेस करने के लिए करते हैं, और दो से ज़्यादा के बीच म्यूचुअल रिलेशन को एक्सप्रेस करने के लिए हम लोग यूज़ करते हैं वन अनदर। क्या यूज़ करते हैं, वन अनदर। इसके एग्जाम्पल के तौर पे हमने आपको समझाते हुए ये बताया था कि हस्बैंड और वाइफ दोनों एक दूसरे की मदद करते हैं, कहाँ पे, किचन में, ठीक है। तो आदमी कितने हैं, एक हस्बैंड एक वाइफ, आदमी कितने हो गए, दो, दोनों एक दूसरे की मदद करते हैं। उस सेंस में हम लोग क्या यूज़ करेंगे, तो ईच अदर। लेकिन मान लीजिए कि हम लोग ऑफलाइन क्लास में बैठे हुए हैं और ऑफलाइन क्लास में हमारा जो क्लास होगा उसमें दो ही बच्चे होंगे या दो से ज़्यादा होंगे, जाहिर सी बात है कि दो से ज़्यादा बच्चे होंगे, ठीक है। तो दो से ज़्यादा बच्चे हैं और सबको एक दूसरे का सम्मान करना चाहिए, तो सबको एक दूसरे का सम्मान करना चाहिए, चूँकि नंबर ऑफ स्टूडेंट वहाँ मोर देन टू हो गए, मोर देन टू हो गए और सबके बीच म्यूचुअल रिलेशन को हम एक्सप्रेस कर रहे हैं, तो उसके लिए हम क्या यूज़ करेंगे, one another. More than two के लिए हम लोग क्या यूज़ करते हैं, वन अनदर का यूज़ करते हैं, ठीक है। आइए इस कॉन्सेप्ट पर बेस्ड हम लोग कुछ क्वेश्चन को सॉल्व करने का प्रयास करते हैं। इस कॉन्सेप्ट पर बेस्ड क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में बार बार दिखाई पड़ते हैं। अब आइए यहाँ देखें, यहाँ पे आप देख पा रहे हैं सिस्टर कितनी है, दो, दो है तो दो के लिए हम लोग वन अनदर का यूज़ करेंगे, नहीं करेंगे, क्या यूज़ करेंगे, ईच अदर का यूज़ करेंगे। Next, in a classroom students are to be trained to love. अब देखिए क्लासरूम में कितने स्टूडेंट होंगे, दो या दो से ज़्यादा, दो से ज़्यादा, तो हमारा आंसर क्या बनना चाहिए, वन अनदर, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, हम लोग चलते हैं कुछ और क्वेश्चन की तरफ। अब चूंकि ये आपके प्रीवियस ईयर में पूछा गया है तो इसको जरूर हम लोगों को बनाना चाहिए। यहाँ पे देखिए आदमी कितने हैं, दो, नंबर ऑफ कैंडिडेट कितने हो गए, यू एंड आई, यानी कैंडिडेट कितने हैं, सिर्फ और सिर्फ दो। दो के लिए हम लोग क्या यूज़ करें, दो के लिए हम लोग यूज़ करेंगे ईच अदर। तो आंसर क्या बना, ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। नेक्स्ट, अब इस कॉन्सेप्ट के आगे निकलते हैं हम लोग। इस क्वेश्चन का आंसर आप खुद करेंगे, चलिए इसका हम कर ही देते हैं, ठीक है। अब देखिए इस क्वेश्चन में क्या है, यहाँ पे देखिए ये ट्यूशन लास्ट में क्या लगा हुआ है, ट्यूशन के लास्ट में क्या लगा हुआ है, आई ओ एन, अर्थात ये क्या हो गया, ये हो गया नाउन। क्या हो गया ये, नाउन। अब नाउन के पहले क्या आएगा, आता है पॉसेसिव एडजेक्टिव। अब ये देखिए ये देयर्स होगा क्या, नहीं होगा, ये देयर्स होगा क्या, नहीं होगा, क्या बनेगा, हिज, ठीक है। तो हमारा आंसर क्या हो गया, हिज। क्यों हुआ, आप याद कीजिए डिस्ट्रीब्यूटिव, डिस्ट्रीब्यूटिव के केस में हमने आपको बताया था कि कोई भी distributive pronoun हो उसके बाद यदि ऑफ आई या कोई भी डिस्ट्रीब्यूटिव वर्ड हो, ईच, एवरी, आइदर और नाइदर, इन चारों में से कोई भी हो, इसके बाद यदि प्रेपोजिशन ऑफ दिखाई पड़े तो उसके बाद आने वाला नाउन या pronoun होगा प्लूरल, किंतु उसके बाद आने वाला वर्ब और उसके आगे आने वाला पॉसेसिव एडजेक्टिव, ये सब के सब कैसे होंगे, सिंगुलर होंगे। और जब तक जेंडर स्पेसिफाई न हो कि हमें पॉसेसिव एडजेक्टिव का या pronoun का प्रयोग करना है फीमेल के लिए, तब तक हम लोग हमेशा वहाँ पे यूज़ करते रहेंगे मेल वाला, यानी कि ही फैमिली, इसलिए हम लोग यहाँ पे यूज़ करेंगे हिज। ठीक है, करेक्ट है। चलिए अब यहाँ से आगे निकलते हैं हम लोग। अब आते हैं इस नए कॉन्सेप्ट की तरफ। इसकी चर्चा भी हमने आपको पहले ही कर रखी है, तो इसके रेफरेंस में हमने आपको पहले बताया था। आज के क्लास में अभी अभी थोड़ी देर पहले हमने आपको रिपीट भी करवाया कि किसी भी डब्ल्यू एच इंटरोगेटिव वर्ड के तुरंत पहले यहाँ पे दैट का यूज़ अलाउड नहीं है। ठीक है, इसी कॉन्सेप्ट पर बेस्ड अब हम लोग यहाँ पे कुछ क्वेश्चन को सॉल्व करने का प्रयास करते हैं। आइए देखते हैं। तो ये देखिए यहाँ पे आपको कुछ क्वेश्चन दिखाई दे रहे हैं। इन सारे क्वेश्चन को जरा ध्यान से देखिए और इन सारे क्वेश्चन में एरर को फाइंड करने का प्रयास कीजिए। ये वेयर, इसके पहले दैट का यूज़ आया है और दैट का यूज़ किया गया, तो सिंपली क्या करना है, दैट को रिमूव कर देना है। सेकंड क्वेश्चन को देखते हैं, considering the gravity of the problems an early reply I was expected. इस क्वेश्चन में कहीं कोई एरर नहीं है, आंसर है नो एरर। थर्ड क्वेश्चन में चलते हैं, my elder brother asked me that what, फिर यहाँ से दैट का यूज किया गया है जो गलत है, तो सिंपली क्या करेंगे, दैट को हम लोग यहाँ से रिमूव कर देंगे, हमारा आंसर क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं यहाँ से हम लोग। अब आते हैं हम लोग relative pronoun की तरफ, और यहाँ पे हम लोग खूब विस्तार में चर्चा करेंगे relative pronoun की। किसकी, relative pronoun की। अब इसको जरा आप ठीक से देखिए, relative pronoun क्या होता है। तो अभी अभी आज ही के क्लास में हमने आपको बताया किसी भी डब्ल्यू एच इंटरोगेटिव वर्ड को हिंदी में ट्रांसलेट करने पे, हिंदी में ट्रांसलेट करने पे यदि इसका फर्स्ट लेटर ज से शुरू हो, किससे शुरू हो, ज से शुरू हो, तो इसी को हम लोग क्या कहते हैं, तो इसी को हम लोग कहते हैं रिलेटिव। क्या कहते हैं, रिलेटिव। ठीक है, इसी को हम लोग कहेंगे relative pronoun. ठीक है, अब आप बात को ज़रा ध्यान से समझने का प्रयास कीजिएगा और यहाँ से बिल्कुल अलर्ट होके पढ़ने का, सीखने का प्रयास कीजिएगा, बिल्कुल कंसंट्रेट होकर यहाँ से पढ़िएगा। ठीक है, और हम आपको बताते चले कि हमारा ये जो वीडियो सेशन है, ये हमारा वीडियो सीरीज़ बिल्कुल फ्री चल रहा है, बिल्कुल निःशुल्क चल रहा है, ऐसे उन सभी बच्चों के लिए चल रहा है जो सीजीएल या सीएचएसएल के एग्ज़ाम की तैयारी करते हैं। हमारा ये जो वीडियो है निःशुल्क लेकर आने का हम सबों का उद्देश्य ये था कि हम सब लोग ऐसे बच्चों की मदद कर सकें, ऐसे उन सभी बच्चों का बड़े तादाद में सिलेक्शन करवा सकें जो किसी भी कारण से आर्थिक रूप से अपने आप को कमज़ोर महसूस करते हैं या कमज़ोर हैं, या कुछ ऐसे बच्चे जो किसी एक दो सब्जेक्ट में वीक होने के कारण अपना सिलेक्शन एसएससी में नहीं करवा पा रहे हैं। ग्रामीण क्षेत्र के ऐसे ढेर सारे बच्चे जिनको इंग्लिश समझ में नहीं आती या जो शहरी क्षेत्रों में आकर इंग्लिश नहीं पढ़े हैं, उनको इंग्लिश का भय होता है। उन सभी बच्चों को ध्यान में रख के हम लोगों ने इस वीडियो सीरीज़ को निःशुल्क चला रहा है।
ठीक है, तो हम लोग इसको बिल्कुल निःशुल्क चला रहे हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट चला रहे हैं। इसमें किसी भी प्रकार का कहीं भी कोई भी हिडन चार्ज इंक्लूड नहीं है। और हम लोग आपको जो कुछ भी पढ़ाते हैं मंडे टू फ्राइडे में जो कुछ भी हम आपको पढ़ाते हैं, ठीक है, तो मंडे टू फ्राइडे में जो भी आपका क्लास होता है उन सभी क्लासेस के आपको पीडीएफ नोट्स अवेलेबल करवाए जाते हैं। कहाँ पे? तो ये पीडीएफ नोट्स आपको मिलेगा हमारे वेबसाइट पे, ठीक है। और एवरी संडे प्रत्येक रविवार को हम लोग मंडे टू फ्राइडे में जितना भी पढ़ाए होते हैं उतने ही कॉन्सेप्ट पर बेस्ड आपके प्रैक्टिस सेट या प्रैक्टिस क्वेश्चन हम लोग आपको प्रोवाइड कराते हैं, ठीक है। और ये प्रैक्टिस क्वेश्चन और जो पीडीएफ है ये सारी चीज़ें आपको कहाँ मिलेगी, हमारा जो वीकली शेड्यूल है ये भी आपको कहाँ पे मिलेगा, तो आपको मिलेगा हमारे वेबसाइट पे। वेबसाइट का लिंक हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है। यदि किसी भी बच्चे को डाउनलोड जो पीडीएफ है या प्रैक्टिस शीट है, प्रैक्टिस क्वेश्चन है, उसको डाउनलोड करने में कहीं भी किसी भी प्रकार का दिक्कत जाता है, प्रॉब्लम जाती है, ठीक है, तो आप हमारे कॉन्टैक्ट नंबर पे बेशक बेहिचक किसी भी हेजिटेशन के बिना कॉल कर सकते हैं। आपको कॉल करने में भी दिक्कत हो तो आप मेरा नाम लेकर कॉल कर सकते हैं। अजीत सर ने वीडियो में बोला था इसलिए हम लोग आपको कॉल कर रहे हैं। तो आप हमें बताइए कि हमारा ये प्रॉब्लम कैसे सॉल्व होगा, हमारी टीम आपकी हेल्प करेगी, ठीक है। तो चूँकि ये वीडियो निःशुल्क है इसलिए हमारे इस वीडियो का जो लक्ष्य है उसको पूरा करने में आप हमारा सहयोग कर सकते हैं। आप हमारे वीडियो को ऐसे उन सभी बच्चों तक शेयर करें, पहुंचाने में पहुंचाने का प्रयास करें जो किसी भी प्रकार से आर्थिक रूप से कमज़ोर हैं या किसी पेपर में वीक होने के कारण या ग्रामीण क्षेत्र में हैं, किसी एक दो सब्जेक्ट के वीक होने के कारण उनका सिलेक्शन एसएससी में नहीं हो पा रहा है, ठीक है। चलिए तो आगे बढ़ते हैं, हम लोग relative pronoun को और डिटेल में पढ़ना यहाँ से शुरू करते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये तो हो गई एक बात। दूसरी बात, अब इसको हम लोग कैसे पहचानेंगे, ठीक है। चूँकि हमको हम लोगों के पास एग्ज़ाम में हिंदी में ट्रांसलेट करने का कई बार या इतना हमारे पास टाइम नहीं बचता, हमें से कई लोगों के पास इतना टाइम नहीं बचता कि हम इसको हिंदी में ट्रांसलेट कर सकें। तो और क्या कोई शॉर्टकट ट्रिक है ताकि हम लोग इसको आसानी से जल्दबाजी में पहचान सकें? बिल्कुल ट्रिक है। देखिए, आपको जनरली देखने को क्या मिलता है, 90 टू 95% केसेस में आपके एग्जाम में जो फॉर्मेट दिखाई पड़ता है वो क्या है, तो यहाँ पे कोई भी डब्ल्यू एच इंटरोगेटिव वर्ड आपको गिवन रहेगा। इस इंटरोगेटिव वर्ड के ठीक पहले आपको यहाँ पे कोई नाउन या pronoun गिवन रहेगा। क्या गिवन रहेगा? नाउन या pronoun गिवन रहेगा। और ठीक बाद में यहाँ पे कोई ना कोई वर्ब गिवन रहता है। ये एक पहला फॉर्मेट है और सबसे आसान सा फॉर्मेट है। तो ऐसे केस में इस डब्ल्यू एच इंटरोगेटिव वर्ड को हम लोग क्या कहते हैं, तो इसी को हम लोग कहते हैं relative pronoun. क्या कहते हैं? relative pronoun कहते हैं।
और फिर भी यदि आपको यकीन नहीं हो तो आप इसको हिंदी में ट्रांसलेट करके देख लेंगे। हिंदी में जब आप इसको ट्रांसलेट करेंगे तो इसका फर्स्ट लेटर शुरू होगा ज से, ठीक है। तो अब ये दो ऑप्शन हो गए आपके पास। अब इनके अलावा भी इनका एक और फॉर्मेट है। अगला फॉर्मेट क्या है भाई, उसको भी जरा हम लोग देखें। यहाँ पे कोई नाउन या pronoun जनरली 90 टू 95% केस में आपको यहाँ कोई ना कोई नाउन या pronoun गिवन होगा, ठीक है। और इस नाउन या pronoun के तुरंत बाद यहाँ पे कोई ना कोई डब्ल्यू एच इंटरोगेटिव वर्ड आपको गिवन होगा। और कभी-कभी ये दूसरा फॉर्मेट है। और फिर आप यहाँ देखेंगे कि यहाँ पे फिर से कोई नाउन या pronoun गिवन होगा, नाउन या pronoun गिवन होगा, और इस नाउन या pronoun के बाद यहाँ पे एक वर्ब आपको गिवन होगा। तो ये दो फॉर्मेट आपको दिखाई पड़ता है। ऐसे ही दूसरे वाले केस में इसी को हम लोग क्या कहते हैं, तो बोलचाल में या समझने के दौरान हम लोग समझते जरूर है इसको relative pronoun, बट ये relative pronoun होता नहीं है, यही होता है रिलेटिव एडवर्ब। क्या होता है ये? एडवर्ब होता है, ठीक है। बात समझ में आ रही है, ठीक है। या कभी-कभी आप देखेंगे कि कोई डब्ल्यू एच वर्ड किसी सेंटेंस के बिगिनिंग में आया हुआ होगा, सेंटेंस के बिगिनिंग में मिलेगा ये। तो अब जब ये सेंटेंस के बिगिनिंग में आया हुआ होगा और सेंटेंस के लास्ट में आप देखेंगे यहाँ पे फुल स्टॉप होगा। इस फॉर्मेट नंबर टू में भी यहाँ पे लास्ट में देखेंगे फुल स्टॉप लगा होता है, फॉर्मेट नंबर वन के लास्ट में भी फुल स्टॉप लगा होता है। ये सेंटेंस के बिगिनिंग में ही आया होता है। इस केस में भी हम लोग इसको क्या कहते हैं, तो इसको हम लोग कहते हैं रिलेटिव एडवर्ब। क्या कहते हैं? रिलेटिव एडवर्ब कहते हैं। बट इन सबको हम लोग पढ़ते कहाँ पे हैं, तो इन सबको हम लोग पढ़ते हैं relative pronoun वाले सेक्शन में ही। और इन सबों पे बेस्ड जो क्वेश्चन आपके SSC exam में, SSC CHSL exam में, सीजीएल एग्जाम में या और किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में जो पूछे जाते हैं, वो सब के सब क्वेश्चन आपको दिखाई पड़ते हैं relative pronoun वाले सेक्शन में ही। इसलिए हम भी इसको पढ़ाएंगे, इन सारे चीज़ों को पढ़ाएंगे relative pronoun में ही, ठीक है। तो चलते हैं अब यहाँ से आगे। अब इनके आगे की कुछ बातों को हम लोग सीखना समझना शुरू करें। देखिए अब इसको ज़रा आप ध्यान से सीखिए। relative pronoun के रूप में सबसे ज़्यादा आपके एग्जाम में जो डब्ल्यू एच इंटरोगेटिव वर्ड दिखाई पड़ते हैं उनमें से जो कुछ इंपॉर्टेंट हैं वो हैं who, which, that. Who, which, that, who, which, that. फिर whom, whose, whom, whose, of which, whom, whose, of which, ठीक है। अब सबसे ज़्यादा कौन सा दिखाई पड़ता है भाई, तो सबसे ज़्यादा आपको एग्जाम में ये सब दिखाई पड़ता है, ये तीनों दिखाई पड़ते हैं और उसके बाद फिर ये सब दिखाई पड़ता है। इनका यूज़ थोड़ा कम आपको दिखाई देता है। तो हु का यूज हमको मिलेगा, सबसे ज़्यादा यूज आपको दिखाई पड़ता है दैट का। अब बारी है कि इन सबको हम लोग वन बाय वन करके सीखना शुरू करें। क्या डिफरेंस है इन सबों में, किस तरीके से क्वेश्चन पूछे जाते हैं इन सबों से।
तो चलिए अब हम लोग पढ़ना शुरू करते हैं अपने एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। देखिए सबसे पहले हम आपको यहाँ बताते चलें, हु का यूज़ करते हैं हम लोग relative pronoun के रूप में लिविंग के लिए। किसके लिए? लिविंग बींग्स के लिए करते हैं। विच का प्रयोग हम लोग करते हैं नॉन लिविंग के लिए। किसके लिए? नॉन लिविंग के लिए, ठीक है, नॉन लिविंग बींग्स के लिए। दैट का प्रयोग हम लोग लिविंग बींग्स के लिए भी करते हैं और नॉन लिविंग बींग्स के लिए भी करते हैं। फिर से इसको हम थोड़ा सा इधर लिख रहे हैं। दैट का प्रयोग हम लोग लिविंग बींग्स के लिए भी करते हैं और नॉन लिविंग बींग्स के लिए भी करते हैं, नॉन लिविंग बींग्स के लिए भी करते हैं। अर्थात दैट का प्रयोग लिविंग और नॉन लिविंग दोनों के लिए होता है, ठीक है। तो ये हो गया हु, विच, दैट जैसे सबसे ज़्यादा क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं यहाँ से हम लोग, फिर इसके बाद आपको दिखाई पड़ता है हुम। तो हुम का प्रयोग हम लोग फिर से करते हैं लिविंग के लिए। किसके लिए करते हैं? तो लिविंग बींग्स के लिए करते हैं। अब आप में से कुछ बच्चों के मन में ख्याल आएगा, सर इस हुम का प्रयोग भी करते हैं लिविंग बींग्स के लिए और इस हु का प्रयोग भी करते हैं लिविंग बींग्स के लिए और इस दैट का प्रयोग भी करते हैं लिविंग बींग्स के लिए, तो हम लोग तो यहाँ पे कंफ्यूज कर जाएंगे। विशेष रूप से ये प्रश्न उन सभी बच्चों के मन में आ सकता है जो इंग्लिश में वीक होते हैं या जो अंग्रेजी में कमज़ोर हैं, जो ग्रामीण क्षेत्रों से बिलोंग करते हैं, ठीक है। अब हम आपको यहाँ पे बताते चलें कि हु का प्रयोग लिविंग बीइंग के लिए होता है, लेकिन इसका प्रयोग होता है सब्जेक्टिव केस में। कब होता है? सब्जेक्टिव केस में होता है। अब सब्जेक्ट क्या है, ऑब्जेक्ट क्या है, इसके रिगार्डिंग हमने आपको pronoun के फर्स्ट लेक्चर में काफ़ी डिटेल में समझाया था, चर्चा करी थी और उस पर बेस्ड कुछ क्वेश्चन भी हम लोगों ने सॉल्व किए थे। हुम का प्रयोग हम लोग लिविंग बीइंग के लिए करते हैं, बट इन ऑब्जेक्टिव केस। कौन से केस में? ऑब्जेक्टिव केस में। और इस दैट का प्रयोग यूं ही नहीं किया जाता, इस दैट का प्रयोग सिर्फ और सिर्फ सर्टेन कंडीशन में किया जाता है। और वो कंडीशन क्या है? वो कंडीशन है nasal soft, N A S A L, nasal soft. अब ये नेसल सॉफ्ट क्या है, इसकी चर्चा हम थोड़ी देर बाद करेंगे। बात समझ में आ रही है? तो हु का प्रयोग करते हैं लिविंग बींग्स के लिए, लेकिन सब्जेक्टिव केस में विच का प्रयोग only for non living beings. That का प्रयोग living beings and non living beings दोनों के लिए किया जाता है, लेकिन स्पेशल कंडीशन में, यूं ही नहीं किया जाता कहीं भी। हुम का प्रयोग किया जाता है only for living beings but in objective case. Clear है? अब यहाँ से आगे बढ़ते हैं, आपको थोड़ा सा और आगे लेकर हम चलते हैं। आगे की कहानी ये है कि फिर अब हमारे पास बचा है ऑफ, विच और हुज। इन दोनों का यूज हम लोग करते हैं पॉसेसिव केस में। किस केस में? तो इन दोनों का यूज हम लोग करते हैं पॉसेसिव केस में। कौन से केस में? पॉसेसिव केस में।
पॉसेसिव केस में, जिसका, जिसकी, जिनका, जिनकी के अर्थ में, ठीक है, जिसकी चर्चा अभी से थोड़ी देर पहले हमने आपके साथ की थी। अब इसके आगे हमने आपको बताया था कि ऑफ विच का यूज करते हैं हम लोग नॉन लिविंग के लिए, नॉन लिविंग के लिए, और हुज का यूज हम लोग करते हैं लिविंग के लिए। तो इन दोनों का यूज होता है कहाँ पे, पॉसेसिव केस में, लेकिन ऑफ विच का यूज करेंगे पॉसेसिव केस में ओनली फॉर नॉन लिविंग, और हुज का यूज करेंगे पॉसेसिव केस में ओनली फॉर लिविंग। क्लियर? चलिए अब यहाँ से थोड़ा सा आगे हम आपको लेकर चलते हैं। इसमें कई कंफ्यूजन से भरे सेक्शंस हम लोगों को सीखने हैं। सबसे पहले हु विच दैट को सीखेंगे। दैट का यूज़ कहाँ पे करते हैं, तो सर्टेन कंडीशंस जब अप्लाइड होते हैं तभी दैट का प्रयोग किया जाता है relative pronoun के रूप में, तो उसकी भी चर्चा हम करेंगे आपके साथ। और उसके बाद सबसे ज़्यादा जो कन्फ्यूजन से भरा हुआ सेक्शन है वो है हु और हुम में, तो उसको भी हम लोग सीखेंगे लेकिन थोड़ी देर के बाद। अब आइए हम थोड़ा सा आपके साथ डिस्कस करते चले nasal soft, N A S A L, nasal soft. चलिए इसको हम बोर्ड पे सीखने का प्रयास करते हैं क्योंकि यहाँ पे हो सकता है कि जगह थोड़ी कम पड़ जाए। तो आइए अब हम आपको सिखाना शुरू करते हैं कि ये नेसल सॉफ्ट क्या है। नेसल सॉफ्ट क्या है, N A S A L, nasal, और फिर ये रहा सॉफ्ट। थोड़ी दूर पर हम जानबूझकर लिख रहे हैं ताकि इसको, इसके जो कंडीशन है उसको हम डिटेल में लिख के आपको समझा सकें। अब देखिए इनका कंडीशन क्या है। नेसल, नेसल का जो एन है, एन का मीनिंग क्या है भाई, चलो इसको थोड़ा सा पैटर्न चेंज करके लिखते हैं। तो नेसल में जो एन है, चलिए इसका पैटर्न थोड़ा सा रहने देते हैं इसको। चलिए इसको फिर थोड़ा सा ऐसे करके लिखते हैं, ये देखिए एन ए एस ए एल, ठीक है। तो ये नेसल में जो एन है ये है नो नॉट नन, ठीक है, नो नॉट नन। ये ए क्या है भाई, तो ये ए है एनी, ये है एनी या ऑल, ठीक है। एस क्या है भाई, तो एस है सम, सम लगा हो, सम अर्थात सम हो, समबडी हो, समथिंग हो, वगैरह वगैरह, ठीक है। फिर ये ए क्या है भाई और ये एल क्या है भाई, L for little, L for little, ठीक है। अब ये ए क्या है भाई, ये ए है ऑल, तो इन दोनों को हम लोग एक साथ यहाँ पे सीख सकते हैं, एनी लगा हो या ऑल लगा हो, ठीक है। अब इसके बाद हम लोग आते हैं सॉफ्ट की तरफ, ये एस ओ एफ टी। अब देखिए ये क्या है, एस ओ एफ टी क्या है भाई, इनको भी हम लोग सीखें। S for superlative degree, superlative degree, यानी एडजेक्टिव का या एडवर्ब का जो सुपरलेटिव डिग्री होता है, सेंटेंस में यदि सुपरलेटिव डिग्री आपको दिखाई दे तो हम लोग यूज करेंगे दैट का। ये ओ क्या है, इसको हम लोग सीखें। ओ फॉर वन हो, ओनली हो, या इसके और एक दो मीनिंग होते हैं। वो क्या होता है भाई, तो सेंटेंस में आप देखेंगे कि यहाँ पे आपको वन या बॉडी, वन या बॉडी लगा हुआ हो। इसको थोड़ा नीचे लिखते हैं, यहाँ पे ये आ नहीं पा रहा है, तो वन या बॉडी लगा हो, वन या बॉडी लगा हो, वन या बॉडी लगा हो किसी वर्ड के लास्ट में। फिर चलते हैं हम लोग, एफ क्या है भाई, तो एफ है फ्यू, एफ क्या है, फ्यू। अब ये टी से क्या होता है भाई, तो टी से है थिंग, यानी किसी वर्ड के लास्ट में थिंग लगा हो, जैसे थिंग में समथिंग, एनीथिंग, नथिंग। ठीक है, बात समझ में आ रही है। तो यदि आप किसी सेंटेंस में देखेंगे कि उस सेंटेंस में, उस सेंटेंस में आप यदि देखेंगे नो, नॉट, नन का प्रयोग किया गया हो, एनी का प्रयोग किया गया हो, ऑल का प्रयोग किया गया हो, सम का प्रयोग किया गया हो, ठीक है, लिटिल का प्रयोग किया गया हो, फ्यू का प्रयोग किया गया हो, या थिंग वाला कोई वर्ड लगा हो, या वन या बॉडी वाला कोई वर्ड लगा हो, वन का यूज़ किया गया हो, ओनली का यूज़ किया गया हो, ओनली वन का यूज़ किया गया हो, वन ऑफ का यूज़ किया गया हो, या सेंटेंस में किसी भी सुपरलेटिव डिग्री ऑफ एडजेक्टिव का प्रयोग किया गया हो, तो उस कंडीशन में हम लोग लिविंग हो या नॉन लिविंग हो सबके लिए यूज़ करेंगे दैट का। किसका यूज़ करेंगे? दैट का यूज़ करेंगे। ठीक है, चलिए यहाँ से आगे बढ़ते हैं हम लोग और अब चलते हैं अपने स्लाइड की तरफ। स्लाइड की तरफ आते हैं और अब इनका कुछ क्वेश्चन हम लोग देखना शुरू करते हैं। आप स्क्रीन पे ध्यान से देखिए, यहाँ पे हम लोग थोड़ा सा स्लो हो जाते हैं और स्लो होकर देखना शुरू करते हैं। यहाँ देखिए, Kamble is one of the players. अब ये देखिए, इसकी चर्चा हमने आपके साथ बहुत पहले करी थी। वन ऑफ वाले कंडीशन को हमने कहाँ बताया था, तो हम आपको सब्जेक्ट ऑफ एग्रीमेंट पढ़ा रहे थे, वहाँ पढ़ाए थे, नाउन पढ़ा रहे थे, वहाँ भी हम बताए थे। ठीक है, अब देखिए ये वन ऑफ है, वन ऑफ के बाद आने वाला नाउन या pronoun कैसा होता है, प्लूरल होता है। ये प्लूरल है, करेक्ट है। ठीक है, अब ये देखिए ये क्या आ गया, डब्ल्यू एच इंटरोगेटिव वर्ड। अब आप यहाँ जरा ध्यान से देखिए, हम पेन का कलर चेंज कर रहे हैं और बोर्ड को थोड़ा क्लीन भी कर रहे हैं। अब ये देखिए ये क्या है, डब्ल्यू एच इंटरोगेटिव वर्ड। इसके पहले प्लेयर क्या है, नाउन है। ये क्या है, वर्ब है। Condition number one applied. Relative pronoun का जो कंडीशन नंबर वन हमने आपको बताया था वो कंडीशन नंबर वन अप्लाइड हो गया। क्या बताए थे भाई, तो यहाँ कोई ना कोई डब्ल्यू एच इंटरोगेटिव वर्ड होगा, इसके ठीक पहले कोई नाउन या pronoun होगा और यहाँ पे क्या होगा, वर्ब होगा। ये बताए थे हम आपको। ठीक है, अब इसमें हमने आपको बताया कि हु का यूज़ किसके लिए करते हैं, लिविंग के लिए करते हैं। अब जरा देखिए यहाँ पे हु का यूज़ किया गया, हु का यूज़ किसके लिए किया गया, इस प्लेयर के लिए यूज़ किया गया। ठीक है, तो प्लेयर लिविंग होता है या नॉन लिविंग होता है, तो प्लेयर कैसा होता है भाई, तो प्लेयर होता है लिविंग, तो लिविंग के लिए हु का यूज़ किया गया, करेक्ट है।
बात समझ में आ गई? ठीक है। अब इनके अलावा और एक क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जाता है और उसी कॉन्सेप्ट पर सबसे ज़्यादा क्वेश्चन आपके एग्जाम में देखने को मिलता है। ये कॉन्सेप्ट क्या है भाई, आइए उसको सीखने के लिए भी हम चलते हैं बोर्ड की तरफ और बोर्ड में हम आपको यहाँ समझाना शुरू करते हैं। देखिए अगला हमारा कॉन्सेप्ट क्या है, <clears throat> तो हमारा कॉन्सेप्ट है कि यहाँ पे कोई भी डब्ल्यू एच इंटरोगेटिव वर्ड लिखा हुआ दिखाई दे, ठीक है, इसके ठीक पहले यहाँ पे कोई नाउन या pronoun दिखाई दे, P R O for pronoun, तो कोई भी डब्ल्यू एच वर्ड हो उसके ठीक पहले यहाँ पे कोई नाउन या pronoun आपको दिखाई दे और इनके ठीक बाद में यहाँ पे कोई भी आपको वर्ब लिखा हुआ दिखाई दे, तो इसी को हम लोग जनरली क्या मानते हैं और सेंटेंस के लास्ट में आप देखेंगे क्या लगा रहेगा, तो फुल स्टॉप लगा रहेगा। इसको हम लोग क्या कहते हैं, तो इसी को हम लोग कहते हैं relative pronoun कहते हैं। यही हमने आपको बताया था, ठीक है। चलिए अब देखिए क्या है कि ये जो वर्ब है ये कभी सिंगुलर होता है कभी प्लूरल होता है, ये कभी सिंगुलर लिखा जाता है और कभी प्लूरल लिखा जाता है। तो आइए इसको हम लोग सीखें कि कब ये सिंगुलर होगा कब ये प्लूरल होगा, ऐसा क्यों होता है और ये यदि सिंगुलर या प्लूरल होता है तो ये किसके अकॉर्डिंग होता है, ठीक है। इसके बारे में हमने आपको थोड़ा बहुत सब्जेक्ट ऑफ एग्रीमेंट में भी पढ़ाया था, अब फिर इसको थोड़ा डिटेल में समझा रहे हैं। देखिए ये जो नाउन या pronoun है, ये जो डब्ल्यू एच इंटरोगेटिव वर्ड होता है, हमने आपको क्या बताया कि 90 टू 95% केसेस में ये जो डब्ल्यू एच इंटरोगेटिव वर्ड होता है इसके ठीक पहले यहाँ पे कोई नाउन या pronoun आपको लिखा हुआ दिखाई पड़ता है और ये जो नाउन या pronoun होता है इसी को हम लोग कहते हैं एंटीसीडेंट। क्या कहते हैं? एंटीसीडेंट कहते हैं। क्या कहते हैं इसको? एंटीसीडेंट। एंटी का मतलब होता है पहले, सीडेंट का मतलब होता है आने वाला, ठीक है। तो किसी भी डब्ल्यू एच इंटरोगेटिव pronoun जो relative pronoun का काम करता है, इसके ठीक पहले यहाँ पे जो नाउन या pronoun आता है इसको हम लोग क्या बोलते हैं? एंटीसीडेंट बोलते हैं। क्या बोलते हैं? एंटीसीडेंट बोलते हैं, ठीक है। अर्थात हिंदी में बात करें तो इसको कहते हैं पूर्ववर्ती। क्या कहते हैं? पूर्ववर्ती। जैसे मान लीजिए आप मैथ पढ़ते हैं तो मैथ में आपसे पूछा जाए कि फाइव के पहले क्या आता है, तो आपका आंसर आता है कि फाइव के पहले फोर आता है, तो फोर इज एंटीसीडेंट. हिंदी में आप इसी को पढ़े थे ग्रामीण क्षेत्र के बच्चे कि पाँच की पूर्ववर्ती संख्या क्या है? चार है, ठीक है। बात समझ में आई? तो ये पूर्ववर्ती हो गया। अब ये जो नाउन या pronoun होता है ये जैसा रहेगा इसी के अकॉर्डिंग ये वर्ब होता है। अर्थात कि ये यदि प्लूरल होगा, कैसा होगा? ये यदि प्लूरल होगा तो ये वर्ब भी कैसा रहेगा? ये वर्ब भी रहेगा प्लूरल, ठीक है। बात समझ में आ रही है। और यदि ये सिंगुलर होगा, कैसा होगा? ये सिंगुलर होगा तो ये जो हमारा वर्ब होगा ये वर्ब भी कैसा रहेगा? ये वर्ब भी रहेगा सिंगुलर।
ये बात आप ठीक से समझ पा रहे हैं, ये बात आपको ठीक से समझ में आना चाहिए। चलिए इसका कलर एक बार चेंज करके फिर से हम लिखने का प्रयास करते हैं। ये यदि प्लूरल होगा, पी एल फॉर प्लूरल, तो वर्ब कैसा रहेगा, ये रहेगा प्लूरल। और ये जो एंटीसीडेंट है, ये जो नाउन pronoun है, ये यदि सिंगुलर होगा, कैसा होगा, ये यदि सिंगुलर होगा तो ये हमारा वर्ब भी कैसा रहेगा, ये वर्ब भी रहेगा सिंगुलर। ठीक है, तो अभी अभी हम लोग इसको दोबारा यहाँ पे समझ चुके हैं। अब यहाँ से आगे बढ़ते हैं हम लोग, चलते हैं फिर से स्लाइड की तरफ और क्वेश्चन को बनाना शुरू करते हैं। अब देखिए इस क्वेश्चन में हम लोग क्या कर रहे थे, तो इस क्वेश्चन में हम लोगों ने देखा कि इस डब्ल्यू एच इंटरोगेटिव pronoun के ठीक पहले यहाँ पे क्या आ गया, तो ये नाउन आ गया, ये क्या आ गया, तो ये वर्ब आ गया, तो ये क्या हो गया, इसी को हम लोग क्या कहेंगे, तो इसी को हम लोग कहेंगे रिलेटिव, relative pronoun कहेंगे। ठीक है, और हु का यूज किसके लिए होता है, लिविंग के लिए। तो प्लेयर क्या है, लिविंग है, तो लिविंग के लिए हु का प्रयोग किया गया, अर्थात हु का यूज क्या हो गया, करेक्ट हो गया। ठीक है, अब हमारे पास एरर के लिए क्या देखने को बचा, तो relative pronoun के केस में आप देखेंगे एरर या तो यहाँ पे आता है या यहाँ पे आता है, अर्थात या तो relative pronoun का यूज गलत तरीके से किया गया होगा, लिविंग के लिए नॉन लिविंग वाला, नॉन लिविंग के लिए लिविंग वाला, एटसेट्रा। ठीक है, अर्थात relative pronoun को चेंज करना पूछा जाता है आपके एग्जाम में। यदि relative pronoun करेक्ट हो तो आप देखेंगे कि उसके बाद जो वर्ब यूज किया जाता है उस वर्ब को किसके अकॉर्डिंग रखते हैं, एंटीसीडेंट के अकॉर्डिंग। ठीक है, इन दो जगहों पे relative pronoun के केस में एरर पूछा जाता है। तो अब जरा ध्यान दीजिए, ये जो प्लेयर है ये प्लेयर कैसा है, प्लेयर है प्लूरल, प्लेयर कैसा है, प्लूरल है, तो वर्ब कैसा लेगा, ये प्लूरल लेगा। ठीक है, यही अभी अभी थोड़ी देर पहले हमने आपको बताया। तो इस हैज़ को हम लोग क्या करेंगे, हैज़ को कन्वर्ट कर देंगे, चेंज कर देंगे, परिवर्तित कर देंगे हैव में, रिप्लेस कर देंगे हैव से। ठीक है, बात समझ में आ गई। तो आशा करते हैं कि ये कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ गया होगा। अब आगे बढ़ते हैं, यहाँ से हम लोग चलते हैं अगले क्वेश्चन में। अब देखिए, the server with dash I was talking is my good friend. ठीक है, अब वो सर्वर, किसी भी चीज़ का जो सर्वर होता है, सर्वर क्या होता है, एक मशीन होता है, और मशीन क्या होगा, लिविंग हो गया होगा या नॉन लिविंग होगा, तो नॉन लिविंग होगा। नॉन लिविंग है तो हु का यूज होगा नहीं, हर का यूज होगा नहीं, होम का यूज होगा नहीं। नॉन लिविंग के लिए एक ही ऑप्शन है विच। तो हमारा आंसर क्या बन गया, विच। क्लियर। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं यहाँ से हम लोग। यहाँ पे आइए देखिए इस क्वेश्चन को। On December 2 1927 the model A Ford who cost. अब देखिए यहाँ पे विच कॉस्ट, हु की जगह क्या यूज करेंगे, विच। हु की जगह क्या यूज करेंगे, विच का। ठीक है, अब जरा आप ध्यान से देखिए यहाँ पे ये जो मॉडल ए फोर्ड है, ये किसी कार का नाम लगता है, किसी कार का कोई मॉडल होगा। ठीक है, तो कोई भी कार हो, कार का कोई भी मॉडल हो, कार पहले है क्या, नॉन लिविंग। तो नॉन लिविंग के लिए हम लोग क्या यूज करें, हु का या विच का? जाहिर सी बात है विच का। अब आप जरा ध्यान दीजिए, देखिए इसके कीमत की चर्चा की जा रही है। जब इसके कीमत की चर्चा की जा रही है तो यहाँ पे हम लोग ऑफ विच या हुज का यूज नहीं कर सकते। ऑफ विच या हुज का यूज हम लोग नहीं कर सकते, ये दोनों का यूज हम लोग नहीं करते। बात समझ में आ गई? चलिए आगे बढ़ते हैं, यहाँ से हम लोग अगले क्वेश्चन में लेकर चलते हैं आपको। यहाँ पे आइए, Daniel was one of the greatest. अब जरा ध्यान दीजिए यहाँ पे ग्रेट, ग्रेटर, ग्रेटेस्ट, ये क्या है? सुपरलेटिव डिग्री ऑफ एडजेक्टिव है। देखिए इसके पहले यहाँ द भी लगा हुआ है, ये देखिए वन भी लगा हुआ है, कई कंडीशन अप्लाइड हो गए। अब देखिए यहाँ पे नेसल सॉफ्ट आ गया, N A S A L nasal soft. अब सॉफ्ट में ये जो एस था ये क्या था? Superlative degree. देखिए ये एस भी आ गया और ये ओ भी आ गया। यहाँ पे देखिए हम लोग किसका यूज करेंगे? दैट का। देखिए यहाँ पे जो जज साहब हैं, जज क्या होता है? जज क्या होता है भाई? कोई ना कोई लिविंग होगा, इंसान होगा। इंसान है तो लिविंग है, लिविंग है फिर भी उसके लिए हम किसका यूज कर रहे हैं? दैट का। ठीक है, तो दैट का यूज क्या हो गया? करेक्ट हो गया। अब अगला एरर कहाँ पे पूछा जा सकता है? इस वर्ब वाले सेक्शन में। तो हमने आपको क्या बताया था कि इस डब्ल्यू एच इंटरोगेटिव वर्ड के ठीक पहले ये जो नाउन या pronoun आता है, तो नाउन क्या आया यहाँ पे? जज। ये कैसा है? प्लूरल है। इसी के अकॉर्डिंग ये हमारा वर्ब गाइड होता है। तो चूंकि वो नाउन कैसा है? प्लूरल है, तो यहाँ पे वर्ब कैसा आएगा? प्लूरल आएगा। तो हैज की जगह क्या यूज करेंगे? हैव का यूज करेंगे। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं, यहाँ से हम लोग चलते हैं अगले स्लाइड में। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, senior citizens prefer the banks which branches. देखिए किसका ब्रांच? बैंक का। किसका ब्रांच? बैंक का। तो सबसे पहले बताइए बैंक लिविंग या नॉन लिविंग? Non living. तो नॉन लिविंग के लिए हम लोग यहाँ पे क्या यूज करें? विच की जगह ऑफ विच। अब यहाँ पे कीमत नहीं बताया जा रहा है, जिसका जिसकी की चर्चा हो रही है, अर्थात संबंध बताया जा रहा है, पोजीशन बताया जा रहा है, तो विच की जगह ऑफ विच। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन में चले हम लोग। अब इन सारे क्वेश्चन को हम लोग यहाँ पे देखना शुरू करते हैं। My friend lives in a nearby street, मेरा दोस्त एक बगल वाले गली में रहता है। Whose name I have forgotten, जिसका नाम मैं भूल गया हूँ। तो आंसर क्या बनेगा? ऑफ विच नेम या हुज नेम। किसका नाम भूल गए आप? गली का नाम भूल गए कि दोस्त का नाम भूल गए? तो मेरा वो दोस्त जो बगल वाले गली में रहता है उसका नाम हम भूल गए हैं। अब दोस्त क्या है? लिविंग है, लिविंग है तो हुज का यूज करेक्ट है। इसका आंसर क्या बनेगा? नो इम्प्रूवमेंट। ठीक है, नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं यहाँ से हम लोग अगले क्वेश्चन में चलते हैं। इस क्वेश्चन को जरा ध्यान से देखिए।
He swam to an island that was not far away. अब जरा यहाँ देखिए, नेसल फॉल्स का कोई कॉन्सेप्ट यहाँ दिख रहा है क्या? हाँ भाई दिख रहा है। क्या दिख रहा है? नॉट. तो यहाँ पे दैट का यूज करेक्ट है, दैट का यूज करेक्ट है, तो हमारा आंसर क्या हो गया? नो एरर। अब देखिए नेसल फॉल्स में हमने आपको एन का मीनिंग क्या बताया था? नो हो, नॉट हो या नन हो। तो देखिए वहाँ नॉट दिख रहा है, नॉट दिख रहा है, तो दैट का यूज करेक्ट है। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन में चलते हैं। सेकंड क्वेश्चन में he told me, he told me the same story which. देखिए ये जो सेम है, सेम के साथ विच यूज नहीं होता है, सेम के साथ क्या यूज होता है? दैट यूज होता है। सेम के साथ क्या आता है? दैट। सेम के साथ क्या यूज होता है? दैट का यूज होता है। सेम के साथ किसका यूज होता है? दैट का यूज होता है। ठीक है, तो यहाँ पे हम लोग विच की जगह क्या यूज करेंगे? दैट का यूज करेंगे। ठीक है, नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, यहाँ से हम लोग चलते हैं अगले स्लाइड में। इन क्वेश्चन को फिर से हम लोग एक बार सॉल्व करने का प्रयास करते हैं। He is one of the cleverest boys. देखिए यहाँ पे वन भी आपको दिखाई दिया और ये क्लेवरेस्ट यानी आपको सुपरलेटिव डिग्री ऑफ एडजेक्टिव भी दिखाई दिया, सुपरलेटिव डिग्री ऑफ एडजेक्टिव आ गया। तो हम लोग यहाँ पे हु या विच का यूज नहीं कर सकते, हुम का यूज नहीं कर सकते, हमें क्या यूज करना होगा? तो दैट का यूज करना होगा। ठीक है, तो देखिए यहाँ पे दैट लगा हुआ है, तो दैट लगा हुआ है, दैट वाला पार्ट करेक्ट हो गया। अब देखिए दैट के पहले ये बॉयज क्या है? नाउन है। कैसा है ये? प्लूरल है। ये क्या है? वर्ब है। तो इस वर्ब को किसके अकॉर्डिंग होना होता है? इसके अकॉर्डिंग। अब चूंकि ये प्लूरल है इसलिए इस वर्ब को कैसा हो-, होना होगा? प्लूरल। तो हैज को किस में कन्वर्ट कर दें हम लोग? हैज को कन्वर्ट कर देंगे हैव में। हैज को किस में कन्वर्ट करेंगे? हैव में। नेक्स्ट सेकंड क्वेश्चन में चलते हैं। The cat chased a bird who flew. अब देखिए ये जो बर्ड है, जो पशु पक्षी होते हैं, इनको हम लोग जनरली क्या मानते हैं? तो इनको हम लोग मानते हैं नॉन लिविंग। क्यों मानते हैं भाई? तो ग्रामर में ऐसा परमिशन है। ठीक है, लेकिन इसका कॉन्सेप्ट हमने आपको पहले से बता रखा है, pronoun के फर्स्ट लेक्चर में और सेकंड लेक्चर में हमने इसकी चर्चा करी थी। हमने आपको बताया था कि english grammar लिविंग सिर्फ और सिर्फ उसी को मानता है जो फिजिकली और सेक्सुअली दोनों रूप से फिट हो। दोनों में किसी भी एक रूप से कोई अनफिट हो तो उसको हम लोग क्या मानते हैं? तो उसको हम लोग मानते हैं नॉन लिविंग। ठीक है, तो यहाँ पे हु की जगह हम लोग क्या यूज करेंगे? बर्ड के लिए, बर्ड के लिए यूज करेंगे विच का। चूंकि बर्ड हो गई नॉन लिविंग इसलिए इसके लिए हम लोग क्या यूज करेंगे? तो यूज करेंगे विच का। क्लियर। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं यहाँ से। अब देखिए ये आपके CHSL 2019 में पूछा गया क्वेश्चन है, रिसेंट ईयर का पूछा गया क्वेश्चन है, तो इसको आप एक बार खुद से सॉल्व करने का प्रयास करें।
चलिए इसको हम लोग यहाँ सॉल्व करना शुरू करते हैं। The government has announced a gradual reboot of air travel which, अब ये देखिए हु, या हु का यूज़ करें या विच का यूज़ करें या दैट का यूज़ करें। देखिए दैट वाला कोई कंडीशन इसमें अप्लाइड नहीं है, तो दैट का यूज़ तो नहीं होगा। अब यहाँ पे ये जो डब्ल्यू एच इंटरोगेटिव वर्ड का यूज़ किया गया relative pronoun के रूप में, ये जो relative pronoun आया है इसका यूज़ किसके लिए हो रहा है, एयर ट्रेवल के लिए, ठीक है। तो एयर ट्रेवल सबसे पहले आप बताइए ये लिविंग है या नॉन लिविंग, जाहिर सी बात है नॉन लिविंग। अब नॉन लिविंग के लिए हु का यूज़ होगा नहीं, इसलिए हम लोग हु का यूज़ यहाँ पे नहीं कर सकते, ठीक है। तो अब जरा देखिए इस क्वेश्चन में हमें करना क्या है। इस क्वेश्चन में हमें वो सेक्शन ढूंढना है जो यहाँ ए बी सी डी में गिवन है, जिस सेक्शन में एरर है। तो हु वॉज हॉल्टेड, यहाँ देखिए हु वॉज हॉल्टेड, यहाँ हु की जगह क्या यूज़ करना चाहिए हम लोगों को, विच का प्रयोग करना चाहिए। तो ए आंसर बन गया हमारा। हमारा आंसर क्या बना, ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट चलिए कुछ और क्वेश्चन में लेकर चलते हैं आपको। हमने आपको पहले ही बोला था कि इसको हम लोग डिटेल में पढ़ेंगे, ढेर सारे क्वेश्चन हम लोग बनाएंगे, तो यहाँ पे हम लोग बना रहे हैं और आप हमारे साथ देते रहिए। मोहन इज वन ऑफ, देखिए यहाँ पे वन का यूज कर लिया गया, वन ऑफ का यूज कर लिया गया, वन ऑफ का यूज कर लिया गया, तो देखिए यहाँ पे दैट का प्लूरल दोज भी आ गया, दैट का प्लूरल दोज भी आ गया। Those boys whom can play, अब देखिए यहाँ से हम लोगों को एक नया चीज़ सीखने को मिलेगा कि हम लोग यहाँ पे हु का यूज़ करें या हुम का यूज़ करें। चलिए फिलहाल इसको हम ड्रॉप करते हैं, चलते हैं सेकंड क्वेश्चन में। These stories are so exciting that anybody, देखिए इसमें एनी लग गया, ये ए फॉर एनी, और ये देखिए वन बॉडी लगा हुआ है, तो इसके साथ हम लोग क्या यूज़ करेंगे, दैट का यूज़ करेंगे। That anybody who reads, anybody who reads. और देखिए हमने आपको pronoun में भी डिफरेंट pronoun पढ़ाते समय बताया था कि यदि किसी वर्ड के एंडिंग में वन बॉडी या थिंग लगा हो तो वो क्या होता है, तो वो इनडिफरेंट pronoun होता है। इंडिफरेंट pronoun हमेशा होता है सिंगुलर, वर्ब लेता है सिंगुलर। अब देखिए जो दैट का इस हु का यूज़ यहाँ पे किया गया, ठीक है, चूंकि एनी बॉडी क्या है, लिविंग है, लिविंग है तो यहाँ पे क्या यूज़ हो गया, हु। चूंकि दैट का यूज़ पहले हो गया है इसलिए अब हम यहाँ पे हु का यूज़ करेंगे। और एनी बॉडी कैसा होता है, सिंगुलर, इसलिए यहाँ पे वर्ब कैसा आएगा, सिंगुलर। तो देखिए रीड में एस ई एस लगा हुआ है, अर्थात ये वर्ब का फिफ्थ फॉर्म है, और वर्ब का फिफ्थ फॉर्म कैसा होता है, तो हमेशा और हमेशा सिंगुलर होता है। तो इस क्वेश्चन में क्या एरर है, इस क्वेश्चन का आंसर है no error, that is option number D. Clear है। चलिए यहाँ से आगे बढ़ते हैं और इस क्वेश्चन की तरफ हम लोग आएंगे थोड़ी देर के बाद। इस क्वेश्चन पे बेस्ड हम लोग ढेर सारे क्वेश्चन करेंगे, इस कॉन्सेप्ट पर बेस्ड हम लोग ढेर सारे क्वेश्चन करेंगे जिसमें हु और हुम पे बेस्ड ढेर सारे कंफ्यूजन होंगे आपके लिए। अब यहाँ देखिए इस क्वेश्चन में क्या करना है। इस क्वेश्चन में देखिए यहाँ पे आपको ओनली भी दिखाई दे रहा है, वन भी दिखाई दे रहा है, तो ओनली और वन दोनों आपको दिखाई दे दिया। इस क्वेश्चन में हमें क्या यूज़ करना होता है, तो ऐसे कंडीशन में हमें यूज़ करना होता है दैट का। अब देखिए दैट आ गया और नोवेल्स, नोवेल्स कैसा है? प्लूरल है, तो वर्ब कैसा लेगा? प्लूरल, और वर्ब है कैसा? प्लूरल, तो ये भी करेक्ट, ये भी करेक्ट और ये भी करेक्ट। ठीक है, अर्थात इस क्वेश्चन में कहीं कोई एरर नहीं है। इस क्वेश्चन का आंसर क्या बनेगा? Option number D, that is no error. क्या आंसर बनेगा? तो आंसर बनेगा नो एरर। ठीक है, नेक्स्ट यहाँ से आगे बढ़ते हैं हम लोग। अब देखें यहाँ पे a computer virus works exactly like the biological variety. अब देखिए जो छोटे छोटे पार्टिकल्स होते हैं, छोटे छोटे जो जीव होते हैं, इन सबको हम लोग क्या मानते हैं? तो सबको मानते हैं नॉन लिविंग। और नॉन लिविंग के लिए क्या यूज़ करते हैं? विच का। तो वायरस के लिए देखिए क्या यूज़ कर लिया गया? विच का। ठीक है, आ, फिर से एक बार इसको पढ़ते हैं हम लोग। तो computer virus works exactly like the biological variety which invade the human body. Invade नहीं, विच इन्वेड्स, विच इन्वेड्स। ठीक है, क्योंकि ये वायरस क्या है? सिंगुलर। क्यों सिंगुलर है भाई, ये भी हम आपको बताते चले। तो हमने आपको पहले से बता रखा है कि ऐसा कोई भी लैटिन वर्ड जिसके लास्ट में यूएस लगाओ, क्या लगाओ? लास्ट में यूएस लगा हो, ऐसा कोई भी लैटिन वर्ड जिसके लास्ट में यूएस लगा हो, ऐसा कोई भी लैटिन वर्ड जिसके लास्ट में क्या लगा हो? यूएस लगा हो, ये सिंगुलर होता है। और इसका सिंगुलर से प्लूरल बनाने के लिए हम लोग क्या करते हैं, इस यूएस को कन्वर्ट कर देते हैं आई में। ठीक है, तो ये वायरस है, तो वो वायरस का क्या हो जाएगा? वायरसेस नहीं वेरी। ठीक है, ये हमने आपको पहले से बता रखा है। ठीक है, हालांकि इसका दो प्रकार से बनता है, यूएस को आई में कन्वर्ट करके भी बनाते हैं और वायरस का वायरसेस भी बनाते हैं। तो कुछ ऐसे लैटिन वर्ड होते हैं जिनका सिंगुलर से प्लूरल हम लोग दो तरीके से बनाते हैं, उनमें से एक ये भी है। अब चूंकि ये सिंगुलर है, आप चेक कर लीजिए सिंगुलर है, इसीलिए देखिए यहाँ पे वर्क में एस ई एस लगा हुआ है। इन द सेम वे यहाँ पे क्या लगाएंगे हम लोग, यहाँ पे भी हम लोग लगाएंगे फिर से एस ई एस। नेक्स्ट आगे चलते हैं हम लोग, it is a truth that those who are, देखिए दैट दोज, ये दोनों आ गए एक साथ, हु आर, अब ये देखिए दोज कैसा होता है, तो ये होता है प्लूरल, इसलिए यहाँ पे वर्ब कैसा लेगा, तो वर्ब लेगा प्लूरल, ये भी करेक्ट है। Who are jealous of others, ये सच है कि ऐसे लोग जो ईर्ष्यालु होते हैं, दूसरों को देख के ईर्ष्या करते हैं, दूसरों के प्रति ईर्ष्यालु होते हैं। Never get peace in life. अब यहाँ पे देखिए इस दैट दोज का यूज किसके लिए हो रहा है, लिविंग के लिए हो रहा है। ठीक है, लिविंग के लिए हो रहा है, इसलिए लिविंग के केस में हु का यूज करेक्ट है। अब चूंकि ये प्लूरल है इसलिए ये भी प्लूरल है, तो ये दोनों की ट्यूनिंग सही है, ये भी करेक्ट, ये भी करेक्ट और ये भी करेक्ट। तो इस क्वेश्चन का आंसर हमारा क्या बनेगा, आंसर बनेगा option number D, that is no error. ठीक है, अब यहाँ से आगे चलते हैं हम लोग। अब देखिए इस क्वेश्चन को हम लोग देखते हैं, improve the bracketed part of the sentence. इस सेंटेंस में जो ब्रैकेट में पार्ट है उसको इंप्रूव करना है। अब यहाँ, यहाँ पे देखिए इस क्वेश्चन में आपको क्या दिखाई दे रहा है, तो यहाँ पे आपको क्लियर दिखाई दे रहा है टू, और टू क्या है, प्रेपोजिशन। अब आप याद कीजिए हमने आपको pronoun के पिछले लेक्चर्स में पढ़ाया था, let but except and preposition plus objective case. तो प्रेपोजिशन के बाद कौन सा केस आता है, ऑब्जेक्टिव केस। तो ये देखिए होम का यूज ऑब्जेक्टिव केस में होता है, ऑब्जेक्टिव केस यहाँ पे लगा हुआ है, होम का यूज करेक्ट है, अर्थात इस सेंटेंस में कहीं कोई एरर नहीं है।
इसमें हमें कहीं कोई चेंज करने की ज़रूरत नहीं। हमारा आंसर क्या बनेगा? तो हमारा आंसर बनेगा नो इम्प्रूवमेंट। करेक्ट। आगे बढ़ते हैं, यहाँ से हम लोग चलते हैं कुछ और क्वेश्चन की तरफ। अब यहाँ से ज़रूरत है हम लोगों को उस कॉन्सेप्ट को सीखने की जो हमें ये सिखाता है कि कब हम लोग हु का यूज़ करते हैं, कब हम लोग हुम का यूज़ करते हैं, कब हम लोग हु का यूज़ करते हैं, कब हम लोग हुम का यूज़ करते हैं। ठीक है, अब जरा देखिए, इसके लिए हम आपको लेकर चलते हैं स्लाइड में, कुछ कॉन्सेप्ट हम आपको यहाँ पे सिखाएंगे। अब देखिए यहाँ पे क्या है, सबसे पहले कि ये जो हु या हुम, ये हम आपको एक बार फिर से रिमाइंड करवाते चले। इन दोनों का यूज़ हम लोग करते हैं लिविंग के लिए। किसके लिए? लिविंग के लिए। अब हु का यूज़ करते हैं सब्जेक्टिव केस में। कौन से केस में? सब्जेक्टिव केस में करते हैं। और हुम का यूज़ करते हैं ऑब्जेक्टिव केस में। कौन से केस में करते हैं? तो इसका यूज़ हम करते हैं ऑब्जेक्टिव केस में। क्लियर है? यहाँ तक बातें आपको आसानी से समझ में आ रही होंगी। अब देखिए इस हु और हुम में क्या डिफरेंस है। एक तो सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट का डिफरेंस है, जिसको हम लोग एक्टिव और पैसिव के माध्यम से भी समझ सकते हैं। ठीक है, अब ये एक्टिव और पैसिव क्या होता है भाई, ये भी हम आपको सिखाते चले। देखिए एक्टिव में काम का करने वाला जो सब्जेक्ट होता है वो खुद ही करता है। किसी काम को करने वाला जो सब्जेक्ट होता है वो काम को खुद ही करता है, और पैसिव में वो काम किसी दूसरे के द्वारा किया गया होता है। जैसे वो लड़का जिसने क्लास में शोर मचाया था उसको क्लास से भगा दिया गया, उसको क्लास से बाहर कर दिया गया। तो क्लास से बाहर का करने का काम वो लड़का खुद नहीं कर रहा है, शोर मचाने का काम उस लड़के ने खुद किया था, लेकिन उसको बाहर करने का काम ये ऑर्डर किसने दिया होगा? तो ये किसी टीचर ने या प्रिंसिपल ने। बात समझ में आ रही है? तो उस लड़के को बाहर कर दिया गया, भगा दिया गया, निकाल दिया गया। तो बाहर निकालने का काम, बाहर करने का काम कोई और व्यक्ति किया, न कि उस लड़के ने किया। बात समझ में आ रही है? तो बाहर निकालने का काम किसी और ने किया है, जिसने निकालने का काम किया वो है सब्जेक्ट, लेकिन निकाला किसको गया? उस लड़के को। तो यहाँ पे वो लड़का है ऑब्जेक्ट। बात समझ में आ रही है? तो इस केस में यदि उस लड़के के लिए हमें relative pronoun का यूज़ करना होगा तो हम यूज़ करेंगे हुम का। लेकिन लड़के ने शोर क्लास में किया था, शोर मचाया था, हल्ला मचाया था, बदमाशी किया था, उस सेंस में यूज़ करना हो तो उस लड़के के लिए हम लोग यूज़ करेंगे हु का। ठीक है, दूसरी बात है कि दूसरी बात क्या है कि आप नंबर ऑफ वर्ब काउंट करेंगे। यदि वर्ब की संख्या, यदि नंबर ऑफ वर्ब कितना हो, मोर देन टू हो, कितना हो, मोर देन टू हो, तो हम लोग यूज करते हैं हु का। और यदि नंबर ऑफ वर्ब सेंटेंस में नंबर ऑफ वर्ब कितना हो, अप टू टू हो, वर्ब की संख्या कितनी हो, तो वर्ब की संख्या हो एक या दो, वर्ब की संख्या एक हो या दो हो, तो हम लोग क्या यूज करते हैं, हुम का यूज करते हैं। बात समझ में आ गई। एक और भी कॉन्सेप्ट है, अगला कॉन्सेप्ट क्या है भाई, तो आप सेंटेंस में जहां कहीं भी हु और हुम में कंफ्यूज होंगे, हु या हुम में कंफ्यूज होंगे, तो आप देखेंगे कि इसके बाद यहाँ पे आमतौर पे आपको कोई नाउन या pronoun दिखाई देगा।
क्योंकि हु और हुम में जो कंफ्यूजन क्रिएट होता है वो ऐसे वाले केस में ही होता है। ठीक है, ये जो केस आपको दिखाई देता है हु या हुम, मतलब सीधी बात करें तो ये जो डब्ल्यू एच वर्ड आपको दिखाई देता है जिसके ठीक पहले यहाँ पे कोई नाउन या pronoun हो और ठीक बाद में यहाँ पे कोई वर्ब हो, तो इस वाले केस में, इस डब्ल्यू एच केस में यहाँ पे हु और हुम में कंफ्यूजन क्रिएट ही नहीं होता। यहाँ पे हु और हुम में कंफ्यूजन क्रिएट नहीं होता, यहाँ पे कोई भी कंफ्यूजन क्रिएट नहीं होता। ठीक है, यहाँ पे कोई भी कंफ्यूजन क्रिएट नहीं होता। कंफ्यूजन कहाँ होता है? इस वाले सेक्शन में। तो आप आमतौर पर देखेंगे कि ये जो हु या हुम जो भी यहाँ पे relative pronoun यूज किया गया होगा, इसके बाद इधर कुछ डिस्क्राइबिंग एलिमेंट गिवन होता है। अब डिस्क्राइबिंग एलिमेंट क्या होता है, इसके रेफरेंस में हमने चर्चा करी थी आपके साथ कहाँ पे, तो हमने चर्चा किया था सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट के फर्स्ट क्लास में। ठीक है, तो जिनका छूटा हो, पीछे का कोई भी क्लास छूट गया हो, कोई भी कॉन्सेप्ट जिनको समझ में नहीं आ पा रहा हो, उसकी चर्चा हम बार बार कर रहे हैं, तो उस वीडियो लेक्चर में जाके आप उसको देख के अपने आप को इम्प्रूव कर लें। ठीक है, क्योंकि डिस्क्राइबिंग एलिमेंट भी बहुत टाइप के होते हैं और उसको समझाने में बहुत सारा लंबा टाइम जाएगा। तो अब हम यदि यहाँ पे उसको समझाना शुरू करें तो फिर हमारा ये जो सेक्शन है ये कंप्लीट ही नहीं हो पाएगा। ठीक है, और वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा भी हो जाएगा। ठीक है, तो ये जो डिस्क्राइबिंग एलिमेंट आपको यहाँ पे आमतौर पे दिखाई पड़ता है, डिस्क्राइबिंग एलिमेंट के बाद आप यहाँ पे देखना, यहाँ जो वर्ब गिवन होगा इस वर्ब को चेक कर लेना। यदि इस वर्ब को डूअर की ज़रूरत होगी, इस वर्ब को यदि सब्जेक्ट की ज़रूरत होगी तो हम लोग यहाँ पे यूज़ कर लेंगे हु का, और यदि इस वर्ब को यहाँ पे सब्जेक्ट की ज़रूरत नहीं होगी तो हम लोग यूज़ कर लेंगे हुम का। ठीक है, तो आप कई प्रकार से इसको सीख सकते हैं, नंबर ऑफ वर्ब से भी पहचान सकते हैं, डिस्क्राइबिंग एलिमेंट के माध्यम से भी आप इसको ठीक कर सकते हैं। तो अब आते हैं हम लोग यहाँ पे और चलते हैं, इनको सीखना समझना शुरू करते हैं। This is the man who I know, ये वही आदमी है जिसको मैं जानता हूँ, has helped my son in the final examination. देखिए ये आपको यहाँ पे डब्ल्यू एच इंटरोगेटिव वर्ड दिखाई दिया, ये देखिए नाउन, ये वर्ब, हु I know, मैं जानता हूँ। अब जरा देखिए आप जिसको जानते होंगे वो क्या होना चाहिए, ऑब्जेक्ट। ठीक है, हैज़ हेल्प्ड माई सन, जिसने मेरे बेटे की मदद की है, तो बेटे का जो मदद किया है, मदद करने का जो काम किया है, उसके अकॉर्डिंग क्या होना चाहिए, तो होना चाहिए सब्जेक्ट। अब आप हो गए कंफ्यूज, देखिए कंफ्यूज हो गए तो इसको हटा दीजिए। Who has helped my son, sentence बिल्कुल ठीक लग रहा है, अर्थात यहाँ पे हमें किसकी ज़रूरत है, हु की ज़रूरत है, हु यहाँ पे करेक्ट है। दूसरा कॉन्सेप्ट देखिए, दूसरा कॉन्सेप्ट क्या है, नंबर ऑफ वर्ब जरा आप यहाँ पे काउंट कर लीजिए। ये क्या हो गया, वन, ये टू, ये थ्री, ये फोर। नंबर ऑफ वर्ब कितना है, more than two, more than two है तो हमें क्या चाहिए, हु चाहिए, करेक्ट है।
Next, the clerk whom spoke rudely to the customer, वो क्लर्क जिसने बात किया था, स्पोक रूडली, यहाँ देखिए स्पोक, बोलने का काम कौन करेगा? जो बोलने का काम करेगा वो सब्जेक्ट होगा या ऑब्जेक्ट होगा? तो कस्टमर से जो रूडली बोलने का काम किया वो क्या होगा? सब्जेक्ट होगा। सब्जेक्ट होगा तो हम यहाँ हुम की जगह क्या यूज़ करेंगे? हु का यूज़ करेंगे। यही हमने बताया था कि डब्ल्यू एच वर्ड हो, इसके ठीक पहले यहाँ पे कोई नाउन या pronoun आया हो, यहाँ पे वर्ब हो, तो यहाँ पे इस सेक्शन में कहीं कोई कंफ्यूजन होता ही नहीं, क्योंकि ये सब्जेक्ट ही होता है। क्या होता है? तो ये सब्जेक्ट ही होता है, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग हुम की जगह क्या यूज़ करेंगे? हु का यूज़ करेंगे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं यहाँ से हम, अब यहाँ पे आते हैं मे I know to who. अब देखिए ये टू क्या है? प्रेपोजिशन है। प्रेपोजिशन है तो हमें सोचना ही नहीं है, प्रेपोजिशन हो तो सिंपली कोई दिमाग नहीं लगाना है, एक काम करना है, प्रेपोजिशन के बाद जो आपको दिखाई दे नाउन या pronoun उसको डाल देना है ऑब्जेक्टिव केस में, ठीक है। अगले क्वेश्चन में चलते हैं, the person who they are referring to. देखिए ये दे मिल गया, they are referring to is. अब देखिए the person who is none other than my close friend, ठीक है। अब यहाँ पे हु का यूज होगा या हुम का यूज होगा ये हमें पता नहीं लग रहा है, नहीं लग रहा है तो हम क्या करेंगे, हम नंबर ऑफ वर्ब काउंट करेंगे। ये देखिए आर रेफरिंग इज, तो नंबर ऑफ वर्ब कितने हो गए? मोर देन टू। हमें क्या चाहिए? हु, तो हु लगा हुआ है सेंटेंस में, आंसर क्या बना? तो आंसर बन गया नो एरर। क्या बन गया? No error. नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं यहाँ से हम लोग चलते हैं अगले क्वेश्चन में। अगला क्वेश्चन है the boy who you see there. ये देखिए फिर यू सी देयर, ये क्या है? डिस्क्राइबिंग एलिमेंट, आप इसको रिमूव कर सकते हैं। The boy who made the top score, वो लड़का जिसने टॉप स्कोर बनाया। अभी भी आपको समझ में नहीं आया तो वर्ब काउंट कर लो, ये वन, ये two, score in the last match, ठीक है। The boy who you see there made the top score in the last match. देखिए इसमें नंबर ऑफ वर्ब कितने हैं, तो नंबर ऑफ वर्ब इसमें हो गए दो, तो वर्ब चूँकि दो तक ही है इसलिए इस केस में हम क्या करेंगे, यहाँ लगता है कि होना चाहिए हुम। अब आप यहाँ पे ध्यान दीजिए, एक्टिव पैसिव चेक कीजिए। The boy whom you see there, वो लड़का जिसको आप वहाँ देखते हैं, made the top score in the last match, पिछले मैच में टॉप स्कोर बना। टॉप स्कोर बनाने का, बनाने का काम किसने किया? बॉय ने। अब चूंकि यहाँ पे नंबर ऑफ वर्ब कितने हैं, दो हैं, दो हैं, तो हम किसका यूज़ कर लें, हुम का यूज़ कर लें। Next, she is the teacher whom I know. अब ये वही टीचर है जिसको मैं जानता हूँ। अब मैं जानता हूँ, ठीक है, जानिए। हैज़ हेल्प्ड माई सन, मेरे बेटे की जिसने परीक्षा में मदद किया। मदद करने का काम जो किया वो क्या होगा, सब्जेक्ट होगा। सब्जेक्ट होगा तो हुम की जगह क्या यूज़ करेंगे, हु का। अभी भी आपको डाउट हो तो आप नंबर ऑफ वर्ब काउंट कर लीजिए, one two three four. Number of verb हो गए more than two, more than two तो किसका यूज़ करना है, हु का। इसलिए यहाँ पे हुम की जगह क्या लिखेंगे, हु लिखेंगे। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं यहाँ से हम लोग।
चलते हैं कुछ अगले क्वेश्चन की ओर। It is said that in our country education is available only to those, only to those. अब ये देखिए हुम की जगह क्या यूज़ करेंगे, हुम की जगह यूज़ करेंगे हु का। अब आपके मन में एक ख्याल आएगा सर ओनली लगा हुआ है, ओनली लगा है तो दैट होना चाहिए, दैट का प्लूरल ऑलरेडी यहाँ पे दोज लगा हुआ है, तो दो बार दोज दोज का यूज़ नहीं होगा, दो बार दैट दोज का यूज़ नहीं होगा, ठीक है। अब यहाँ पे ये शिक्षा उन्हीं लोगों तक सीमित है जो इसका खर्च उठा सकते हैं। देखिए यहाँ पे ये वर्ब लगा हुआ है, वर्ब लगा हुआ है, तो हमने आपको यही बताया था कि डब्ल्यू एच वर्ड हो, इसके ठीक पहले यहाँ पे नाउन या pronoun आया हो और यहाँ पे वर्ब हो, तो यहाँ पे क्या आता है, यहाँ पे सिंपली आता है सब्जेक्टिव केस। क्या कौन सा केस आता है, सब्जेक्टिव केस आता है। अब सब्जेक्टिव केस आता है तो हुम की जगह क्या यूज़ करेंगे, हु का यूज़ करेंगे। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं हम लोग। I met the two girls whom I believe, I met the two girls whom I believe. देखिए whom I believe are twin sisters. आप नंबर ऑफ वर्ब काउंट कर लीजिए, देखिए वन टू थ्री, तो यहाँ पे क्या होना चाहिए, I met the two girls, मैं दो लड़कियों से मिला था, ठीक है। हुम आई बिलीव, जिसको मैं मानता हूँ, आर ट्विन गर्ल्स, ठीक है। तो नंबर ऑफ वर्ब कितने हो गए, more than two, more than two हो गए, तो हम क्या कर दें, हम कर देंगे हु को, हुम के जगह हम यूज करेंगे हु का। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे आते हैं इस क्वेश्चन में देखते हैं हम। This is the student which won. अब देखिए स्टूडेंट है, स्टूडेंट के लिए विच का यूज होगा क्या, नहीं होगा। विच की जगह क्या यूज होगा, तो विच की जगह यूज होगा हु का। विच की जगह किसका यूज होगा, तो विच की जगह यूज होगा हु का। Who won the first prize. अब देखिए सेंटेंस में हु वॉन है, ये option number D, option number D, ठीक है। तो अब यहाँ से आगे बढ़ते हैं, कुछ और क्वेश्चन है अपने पास, आइए इनको हम लोग सॉल्व करते हैं। ये देखिए प्रेपोजिशन, प्रेपोजिशन के बाद क्या आएगा, ऑब्जेक्टिव केस आएगा। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन में चलते हैं। This is the sports person whom I think, whom I think. अब इसको थोड़ा क्लीन कर ले, इस क्वेश्चन का आंसर आप बना सकते हैं। Whom I think has won, whom I think has won, verb one two three, तो हुम की जगह हु, ठीक है। तो यहाँ तक था हमारा relative pronoun, तो यहाँ तक था हमारा relative pronoun और पूरे pronoun की कहानी, ठीक है। तो आज के क्लास में हम लोगों ने pronoun के सबसे अहम, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट सेक्शन को पढ़ा और वो सेक्शन था हमारा relative pronoun, ठीक है। तो वीडियो यदि आपको अच्छा लगता है तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें। अ, हमारे यूट्यूब चैनल को यदि अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर से सब्सक्राइब कर लें। और हमारा ये जो वीडियो है ये प्रत्येक मंगलवार को और गुरुवार को शाम में पाँच बजे आता है, तो वीडियो को देखना बिल्कुल भी ना भूलें। और हाँ, बेल आइकन को ज़रूर से हिट कर लें ताकि हमारे वीडियोज़ के सारे नोटिफिकेशन आप तक पहुँचते रहें, ठीक है। तो चलते हैं और आज के इस क्लास को हम लोग यहीं पे समाप्त करते हैं, ठीक है। तो आप सबों का बहुत-बहुत धन्यवाद।